हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आखिर एरोप्लेन्स कैसे उड़ते हैं, इसके पीछे का साइंस क्या है, इसके पीछे कौन से कौन से फोर्सेस लगते हैं जिसकी वजह से प्लेन इतनी ऊंचाई पर बड़े आसानी से उड़ लेता है। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना आपको है पसंद, तो इस चैनल को फटाफट कर दीजिए सब्सक्राइब, जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये तो पता होगा आपको कि प्लेन का आविष्कार काफी पहले हो चुका था, लेकिन तब प्रोपेलर वाले इंजन्स आते थे जो कि विमान के आगे लगे हुए होते थे और कुछ रोटेशन मूवमेंट में घूमते थे, जिसकी वजह से लिफ्ट पैदा होता था और प्लेन्स उड़ते थे। लेकिन उस तरीके के प्लेन्स में गिरने की संभावना बहुत ज़्यादा होती थी, यानी कि उन प्लेन्स का क्रैश बहुत जल्दी होने की संभावना होती थी क्योंकि वो ज़्यादा टेक्निकली स्ट्रांग नहीं होते थे। तो आजकल की जो प्लेन्स हैं उनमें होते हैं जेट इंजन्स। तो जेट इंजन एक बड़ी सी ट्यूब होती है सर्कुलर, जिसके अंदर एक पंखा लगा हुआ होता है और वहां पर उस पूरे जेट सिलेंडर के अंदर एयर और फ्यूल का मिक्सचर कंटिन्यूअसली बर्न होते रहता है, जिसकी वजह से वो जो प्रोपेलर है वो घूमता है और उसकी वजह से थ्रस्ट पैदा होता है, यानी कि पुश पैदा होता है। तो बेसिकली हमें ये जानना होगा कि इंजन कौन सा रोल अदा करते हैं और उसके जो पंख है वो कौन सा रोल अदा करते हैं। काफ़ी सारे लोगों को ये लगता है कि इंजन की वजह से हवाई जहाज़ जो है वो हवा में उड़ने लगता है। हालांकि ऐसा है नहीं, क्योंकि पंख तो खैर पंछियों के पास भी होता है, उनके पास कोई इंजन नहीं होता है। ग्लाइडर जो होते हैं, ग्लाइडर में भी कोई इंजन नहीं होता है, फिर भी वो उड़ लेते हैं। ज़्यादा दूर क्यों जाए, अगर आप कोई पेपर का अ, ऐसा प्लेन बनाकर फेंक दे हवा में तो वो भी ग्लाइड करने लगता है, वो भी उड़ने लगता है। तो इसके पीछे क्या राज है? तो बेसिकली पंख जो है उसकी वजह से प्लेन उड़ सकता है, लेकिन इंजन जो है उसकी वजह से प्लेन को पुश मिलता है। तो इसमें दोनों का समान-समान जो है वो हाथ होता है। तो प्लेन के जो पंख होते हैं वो अगर आपने देखे होंगे तो ऊपर से ऐसा उसको थोड़ा सा कर्व होता है और नीचे वाला जो हिस्सा होता है वो बिल्कुल फ्लैट होता है। तो इससे होता ये है कि जब इंजन्स अपनी पूरी पावर लगाते हैं तब अपना जो प्लेन है वो बहुत तेजी से आगे धकेला जाता है और इन फ-, जो विंग्स हैं इसके ऊपर से हवा गुजरने लगती है। तो जो हवा विंग के ऊपर से गुजरती है उसका प्रेशर कम हो जाता है और जो हवा विंग के नीचे घुस जाती है उसके नीचे बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होता है। तो इसकी वजह से विंग के नीचे से पूरे प्लेन को लिफ्ट मिलना शुरू हो जाता है, यानी कि नीचे से ऊपर लिफ्ट मिल जाता है उस हवा की प्रेशर की वजह से। और ऊपर क्योंकि प्रेशर कम होता है तो कुछ इस तरीके की उसकी रचना होती है जिसकी वजह से जो कम प्रेशर वाली हवा है वो पूरे जहाज के अंत तक स्ट्रेच की जा सके और इसके द्वारा एयरप्लेन जो है वो हवा के अंदर एक हॉलो वैक्यूम सा बना लेता है जिस स्पेस में हवाई जहाज उड़ता है। तो ये सारा खेल जो है वो हवा के अंदर एक वैक्यूम बनाने का है। तो दोस्तों, इसको अगर बहुत ही सिंपल शब्दों में मैं कहूँ तो अगर आपने कभी स्विमिंग पूल में चलने की कोशिश की है एक सिरे से दूसरे सिरे तक, तो अब आपने ये महसूस किया होगा कि पानी की फोर्स की वजह से आपको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है और जब आप आगे चलते हैं तब एक्चुअली आप कुछ अमाउंट में पानी को डिस्प्लेस कर देते हैं, यानी कि अपने वे में से हटा देते हैं और वो जो जगह बचती है वो आपकी बॉडी ऑक्यूपाई कर लेती है, जिसकी वजह से आप आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो प्लेन के मामले में भी ऐसा ही होता है कि इंजन जो है वो हवा को तेज गति से पंखों के ऊपर से गुजारने में मदद करते हैं या प्लेन को पुश करते हैं आगे, और क्योंकि हवा प्लेन के पंखों के ऊपर से गुजरती है तो वो हवा को चीरता हुआ आगे चलता है, यानी कि हवा के बीच में अपनी स्पेस बनाकर आगे चलने लगता है। तो ये टेक्नोलॉजी प्लेन में इस्तेमाल होती है जिसकी वजह से प्लेन ना तो सिर्फ बहुत तेज़ी से आगे बढ़ पाता है लेकिन हवा में भी बना रह सकता है। तो दोस्तों, शायद अगर ये पंख उसमें जुड़े हुए ना होते तो हमारे हवाई जहाज जो है वो लिफ्ट उतना पैदा ना कर पाते और लंबे समय तक हवा में बने ना रह पाते। हालांकि अब आप कहेंगे कि रॉकेट में कौन से लगे हुए होते हैं पंखे, तो ऐसा नहीं है दोस्तों, रॉकेट की पूरी साइंस ही अलग होती है। उसके अंदर जो ईंधन इस्तेमाल किया जाता है वो भी बहुत अलग किस्म का होता है, तो इसका प्लेन से कोई लेना देना नहीं होता है। रॉकेट एक अलग टेक्नोलॉजी के ऊपर चलता है और प्लेन के पीछे एक अलग साइंस चलती है। तो दोस्तों, अब आप जान चुके होंगे कि आखिरकार प्लेन हवा में कैसे उड़ सकते हैं, इसमें हवा कौन सा रोल प्ले करती है, प्लेन के पंखे कौन से रोल प्ले करते हैं और इंजन कौन सा रोल प्ले करता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।